दोस्तों रूस के वेग्यानिक और औरगन ट्रांस्प्लांट स्पेशलिस्ट ब्लादिमीर पेट्रोविच डेमिखोब ने दुनिया का पहला दो सिर्वाला कुत्ता बनाया था इसके लिए उन्होंने जर्मन शेफर्ट ब्रीट के कुत्ते के शरीर में बड़ा चीरा लगा कर उसके शरीर में दो महीने के एक दूसरे कुत्ते के सिर को जोड़ दिया था ये खतानाक ओप्रेशन लगबग साड़े तीन घंटे तक चला था और ओप्रेशन के बाद ये दोनों कुत्ते एक ही शरीर से जुड़ गए थे हैरानी की बाद थी कि इन कुत्तों को देखने और निगलने की प्रक्रिया में कोई बदलाव नहीं आया था यू तो ब्लादिमीर का ये ओप्रेशन काफी हद तक सफल रहा था लेकिन इसके बावजूद भी ये कुत्ते सिर्फ चार दिन ही जिन्दा रहे पाए थे इसके बाद 1958 में ब्लादिमीर ने ये ही ओप्रेशन एक बार फिर से किया और इस बार ये दोनों कुत्ते 39 दिनों तक जिन्दा रहे इन कुत्तों का जुड़ा हुआ शरीर आज भी रीगा म्यूजियम में रखा हुआ है ब्लादिमीर ने अपने करियर में इस तरह के एक्सपेरिमेंट्स कुल 24 बार किये और इसके लिए उन्हें दुनिया भर में आलोचनाई भी जिलनी पड़ी